Hello everyone, welcome to ACE UPPSC. मेरा नाम वंदना सिंह है। इस वीडियो में हम अपनी Prelims Practice Series डिस्कस करेंगे। ये हमारा test series current affair and notes course है ENGLISH MEDIUM में। आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करके इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और Prelims 2020 का कोर्स था, उससे डायरेक्ट 70 क्वेश्चन आए हैं। एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक PDF होगी, वहाँ से आप इसको वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए हम अपने क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है चूज़ द करेक्ट ऑप्शन। तो यहाँ आपको एक असर्शन और एक रीज़न गिवन है और आपको सही ऑप्शन बताना होगा। Assertion, salt was chosen to symbolize the start of civil disobedience. Reason, salt was deemed as something on which each Indian had the basic right. तो इसका आंसर है answer A, A and R are correct and R is the correct explanation of A. तो असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, क्योंकि सॉल्ट जो इसको चूजन किया था to symbolize the start of civil disobedience, और बेसिकली सॉल्ट इसलिए चूज़ किया गया था कि उस टाइम जो सॉल्ट को ऐसे माना जाता था कि हर एक हिंदुस्तानी की, हर एक हिंदुस्तानी की एक बेसिक राइट है। मतलब सॉल्ट एक बेसिक राइट है, तो हम सॉल्ट बना सकते हैं, हम सॉल्ट टच कर सकते हैं, हम सॉल्ट जो है हम खुद भी सॉल्ट मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। तो ये हमारी बेसिक राइट है, ये ब्रिटिशर्स का ही राइट नहीं है कि वो उन पे हमें डिपेंड होना पड़ेगा। तो it is considered as the basic right. और हिस्ट्री में एक ऑलमोस्ट सेम ऐसा एक इवेंट हुआ है। बेसिकली ये इवेंट जो था वो महाड़ सत्याग्रह था और इसको जो लेड किया था वो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किया था। तो इस बेसिकली ये सेम ही इवेंट था, 1927 के अराउंड ये इवेंट हुआ था। इसमें क्या था कि जो अनटचेबल्स थे उनको किसी भी कोई भी पब्लिक टैंक था उसके पास जाना या फिर उसका पानी जो टच करना वो बिल्कुल अलाउ नहीं था। तो महाड़ सत्याग्रह में यही हुआ था कि जो डॉक्टर अंबेडकर ने ग्रुप ऑफ पीपल को इकट्ठा करके जो वहाँ एक पब्लिक टैंक था, महर जो एरिया था वहाँ पे एक पब्लिक टैंक था, उस पानी को उन्होंने टच किया था। मतलब that water was touched by the untouchables, that was not allowed at that time, कि मतलब कोई भी एक अनटचेबल उसको टच कर सकता है। तो महाड़ सत्याग्रह भी एक इसी तरह का है, क्योंकि water, salt, these are considered as the basic right, और आप इनको अगर छूने नहीं दे रहे हो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को, पहले वो था इंडियंस को, आने महाड़ सत्याग्रह में देखो तो वो अनटचेबल्स को, तो एक पर्टिकुलर एक ग्रुप ऑफ पीपल को अगर आप वो टच नहीं करने दे रहे हो तो it is against the humanity और द बेसिक राइट। तो बेसिकली इसका आंसर ए हो गया कि दोनों असर्शन रीज़न सही है और एक एक्सप्लेनेशन भी सही है। तो बेसिकली मार्च 12 1930 को क्या हुआ कि ये जो हमारा सॉल्ट मार्च स्टार्ट हुआ साबरमती आश्रम से लेके दांडी तक, तो इसको दांडी मार्च भी कहते हैं, तो ये स्टार्ट हुआ। तो ये मार्च ट्वेल्व नाइनटीन थर्टी से और 6 अप्रैल तक ये कंटिन्यू हुआ और, और दांडी पे जाके उन्होंने गांधी जी ने ये लॉ तोड़ा और इलीगल जो सॉल्ट है उसको प्रोड्यूस किया। तो मतलब the salt can also be produce by the Indi Indian, जो पहले ब्रिटिशर्स के पास था उसको लॉ को ब्रेक करके गांधी जी ने इसको सॉल्ट को प्रोड्यूस किया। तो सॉल्ट मार्च जो है वो 1930 में हुई थी। तो ये भी एक प्रोबेबल क्वेश्चन है, मैच द फॉलोइंग करने के लिए आ सकता है और किस तरह से आ सकता है, क्रोनोलॉजी में लगाने के लिए भी आ सकता है। तो आप याद रखिएगा सॉल्ट मार्च जो है 1930 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state does not border Myanmar. तो इसमें से कौन सा स्टेट जो है वो म्यांमार को बॉर्डर नहीं करता? तो इसका आंसर है आंसर ए त्रिपुरा। तो त्रिपुरा जो है वो म्यांमार को बॉर्डर नहीं करता। तो चार नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट हैं जो म्यांमार को बॉर्डर करते हैं। तो आप इंडिया का मैप देखें, उसकी ईस्ट, ये जो मैप है इसमें आप ईस्टर्न मोस्ट साइड देखिए, तो जो चार हैं वो अरुणाचल हो गया, अरुणाचल के नीचे नागालैंड, फिर मणिपुर, फिर मिजोरम। त्रिपुरा नहीं करता है, त्रिपुरा जो है वो बांग्लादेश को करता है बॉर्डर, म्यांमार को नहीं करता। मिजोरम के नीचे ही सीधे वो बांग्लादेश स्टार्ट हो जाता है। तो म्यांमार जो है वो त्रिपुरा को बॉर्डर नहीं करता है। तो इसका आंसर हो गया ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, PM Kusum scheme aims to add solar and other renewable capacity of 25,750 megawatt by. तो पीएम कुसुम जो स्कीम है उसने एम किया है कि जो सोलर और जितनी भी अदर रिन्यूएबल कैपेसिटी है उसको कब तक उसको ऐड करना है। तो इसका आंसर है आंसर बी 2022। तो बेसिकली जो कुसुम स्कीम है वो लॉन्च हुई थी by the ministry of new and renewable energy, और इसका जो मेन एम था कि जो भी सोलर और अदर रिन्यूएबल कैपेसिटी है ऑफ 25,750 मेगावाट उसको 2020 तक इंस्टॉल करना है। तो इसका आंसर हो गया बी 2022। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following group of countries are part of Quad grouping. तो 1 Japan, 2 India, 3 United State, 4 Australia. तो इसका आंसर है आंसर डी 1 2 3 4। तो ये चारों कंट्री जो हैं वो क्वाड ग्रुपिंग का पार्ट हैं। तो India, Japan, United State and Australia. Next question है, King Bhumibol world soil day 2020 award given to. तो किंग भूमिबोल जो वर्ल्ड सॉइल डे अवार्ड है वो किसको दिया गया है? तो इसका आंसर है answer C Indian Council of Agriculture Research. तो Indian Council of Agriculture Research को जो King Bhumibol world soil day 2020 award है वो दिया गया है। बस बेसिकली ये जो अवार्ड इनिशिएट हुआ है by FAO, Food and Agriculture Organisation, और आईकार को ये अवार्ड मिला है for its excellent contribution in soil health awareness. तो सॉइल हेल्थ अवेयरनेस में ये अवार्ड मिला है और इसका बेसिकली थीम थी जो जिसमें इसको अवार्ड मिला है वो है stop soil erosion save our future. और बेसिकली जो ये भूमिबोल जो अवार्ड है ये थाईलैंड के किंग थे उनके नाम के ऊपर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mahatma Gandhi embarked a historic salt march from Sabarmati Ashram on, तो इसका आंसर है, तो सॉल्ट मार्च जो सा-, साबरमती आश्रम में महात्मा गांधी ने कब स्टार्ट किया था, तो इसका आंसर है आंसर बी 12 मार्च 1930। तो बहुत मुश्किल है मतलब कि आपको एग्जैक्ट जो डेट है वो पूछ ली जाए, लेकिन ईयर पूछने के चांसेस और क्रोनोलॉजी में लगाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। तो, अ, बेसिकली 12 मार्च याद रख सकते हैं, वो भी अच्छा है, मतलब आ सकता है क्वेश्चन आ सकता है, प्रोबेबल चांसेस है, लेकिन ईयर के च-, आ, आने के चांसेस और ज़्यादा हैं। तो इसका है 12 मार्च 1930। Next, the state election commissioner is appointed by, तो इसका आंसर है, तो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट होता है बाय गवर्नर, तो राज्यपाल के द्वारा जो राज्य चुनाव आयुक्त है उसकी नियुक्ति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, national institute of ocean, oceanography is in, तो एनआईओ जो है वो गोवा के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चूज द करेक्ट, तो यहाँ आपको दो स्टेटमेंट गिवन है, आपको बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट है the BRICS contact group on economic and trade issue, जिसको सी जी ई टी आई भी कहते हैं, held their first meeting under Russia chairship. Second, the theme is BRICS at the rate 50 intra BRICS cooperation for continuity, consolidation and consequences, consensus sorry. तो इसका आंसर है आंसर बी 2 ओनली। तो सेकंड स्टेटमेंट सही है, थीम सही है, लेकिन जो ये, अ, ब्रिक्स कॉन्टैक्ट ग्रुप जो, अ, मीटिंग हुई है ये इंडिया की चेयरशिप में हुई है, तो बेसिकली ये इंडिया की चेयरशिप में हुई है, ना कि रशिया की। एंड मेरा आपको एक सजेशन है, जब भी आप थीम को याद करें, आप हिंदी मीडियम से हो, इंग्लिश मीडियम से हो, किसी भी मीडियम से हो, जब भी आप अपनी थीम को याद रखिए, याद करें तो उसको इंग्लिश में ही याद करिएगा, क्योंकि जब हमेशा जब ट्रांसलेशन होता है तो कभी-कभी क्या होता है, जिस ट्रांसलेशन को हम पढ़ रहे होते हैं, या तो आपने किसी टेस्ट सीरीज़ में पढ़ा हो या फिर किसी मैगजीन में पढ़ा हो, किसी भी बुक में पढ़ा हो, तो जब आप वो ट्रांसलेशन जब आप पढ़ते हैं हिंदी वाला, तो कभी-कभी क्या होता है ना कि वो जो आयोग होता है उसके ट्रांसलेशन से मैच नहीं करता है, तो लेकिन इंग्लिश वाला हमेशा मैच करेगा, हिंदी वाले के मैच करने के चांसेस कम रहते हैं। तो इंग्लिश वाला तो बिल्कुल ही मैच करेगा, क्योंकि बेसिकली ये सारी वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन ही करती हैं, तो बेसिकली इंग्लिश में ही थीम निकालती हैं, हिंदी में तो थीम निकालती नहीं है। तो हिन-, इंग्लिश वाला मैच करेगा तो इंग्लिश में ही याद करिए, तो कन्फ्यूज़न होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। तो इसका आंसर हो गया answer B under India chairship. Next question है which of the following article deals with the election to the panchayat, तो इसका आंसर है Answer B 234 के। 234 के पंचायत के इलेक्शन से डील करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, according to new education policy 2020 public spending on education by state centre to be raise to dash of the GDP. तो, अ, स्टेट के द्वारा जो पब्लिक स्पेंडिंग है उसको करने के लिए जो सेंटर को स्पेंडिंग रेज करनी है वो कितना होगा? तो इसका आंसर है answer D 6%। Next question है, which country has the largest foreign exchange reserve? तो किस कंट्री के पास सबसे ज़्यादा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है? तो इसका आंसर है आंसर सी चाइना। तो चाइना के पास जो है सबसे ज़्यादा फॉरेक्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया, Delhi is a union territory with a legislature and it came into being by which amendment act? तो दिल्ली जो यूनियन टेरिटरी है विद अ लेजिस्लेचर, तो ये कौन से अमेंडमेंट एक्ट से आया था? तो इसका आंसर है answer D 69 constitutional amendment act. तो आप इसको याद रखिएगा, ये 69 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चूज द रॉन्ग। तो यहाँ आपको कुछ नेशनल पार्क दे रखे हैं और वो कौन से स्टेट में है वो दे रखा है, आपको बताना है कि कौन सा गलत है। 1 desert national park Rajasthan, 2 Rollapadu wildlife sanctuary Andhra Pradesh, 3 Karera wildlife sanctuary Haryana. तो इसका आंसर है answer C 3 only. First and 2 second सही है। डेजर्ट नेशनल पार्क राजस्थान में है, Rollapadu wildlife sanctuary Andhra Pradesh में है और करेरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो मध्य प्रदेश में है। तो ये मध्य प्रदेश में है, तो आंसर हो गया सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the largest arms importer during 2016-2020? तो 2016-2020 के पीरियड में जो सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर था वो कौन था? इसका आंसर है आंसर सी सऊदी अरेबिया। तो जो सऊदी अरेबिया है वो सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर है और उसके बाद जो है आर्म्स लेता है वो इंडिया लेता है। तो सऊदी अरेबिया का भी अपना एक रीज़न है उसको इतने ज़्यादा आर्म प्रोक्योर करने का। बेसिकली वो पूरे अरब वर्ल्ड से घिरा हुआ है और उसकी आइडियोलॉजी जो बाकी जितनी सारी अरब वर्ल्ड की कंट्रीज़ हैं उसके आसपास उनसे थोड़ी डिफरेंट है। मतलब Saudi Arabia you can say that it is more lenient towards USA and India का तो आपको पता ही है, चाइना हो गया और पाकिस्तान हो गया, उसकी वजह से ज़्यादा आर्म इम्पोर्ट करने पड़ते हैं। तो आप इसको ध्यान रखिएगा, सऊदी अरेबिया अरब वर्ल्ड की वजह से उसको प्रोटेक्ट करना है एंड इंडिया तो पाकिस्तान एंड चाइना की वजह से वो आर्म्स इंपोर्ट करता है। तो सबसे बड़ा आर्म्स इंपोर्टर हो गया सऊदी अरेबिया एंड फिर उसके बाद है India. India is the second largest arms importer. Next question है, which article states that Delhi is a union territory with a legislature? तो कौन सा आर्टिकल बताता है कि दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है विद द लेजिस्लेचर? तो ये आया तो 69 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से एक्ट से था, लेकिन, अ, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में किस आर्टिकल से इंसर्ट हुआ? तो इसका आंसर है Answer C 239 A A. तो 239 ए ए आर्टिकल स्टेट करता है कि Delhi is a union territory with a legislature. Next question है Indian Institute of Food Processing Technology is in, तो Indian Institute of Food Processing Technology है आंसर सी थेंजावुर। तो थेंजावुर में Indian Institute of Food Technology है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the largest arm supplier to India during 2016-2020 according to SIPRI report. तो सिप्री रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2016 से 2020 में सबसे बड़ा लार्जेस्ट आर्म सप्लायर, मतलब इंडिया को सबसे ज़्यादा आर्म सप्लाई करने वाला कंट्री कौन सी है? तो इसका आंसर है आंसर बी रशिया। तो इंडिया जो सबसे ज़्यादा आर्म आर्म्स प्रोक्योर्ड किया है उसने 2016 से 2020 के बीच में, तो सबसे ज़्यादा उसने रशिया से करे, रशिया के बाद उसने फ्रांस से करे, फिर इसराइल से करे एंड फिर यूएसए से। तो USA is the fourth largest supplier. Russia हो गया, फिर फ्रांस हो गया, फिर इसराइल हो गया, यूएसए हो गया। तो इस बार जो, अ, इतने पिछले चार सालों में जो देखा गया है वो यूएसए से बहुत कम जो आर्म्स है उसने इंडिया ने प्रोक्योर करे हैं। अ, इससे पहले काफ़ी ज़्यादा यूएसए का, अ, जो आर्म सप्लाई में रहता था, लेकिन इस बार यूएसए फोर्थ पे आ गया है। अ, इससे पहले शायद वो सेकेंड या थर्ड पे था, लेकिन अब ये वो फोर्थ पे आ गया है। तो ये एक पॉइंट ध्यान में रखने वाला है कि फोर्थ पे जंप किया है, तो ये पूछा जा, जा सकता है कि वन टू थ्री में लगाने को दे दिया जाए, तो रशिया आ जाएगा, फिर फ्रांस आ जाएगा, इसराइल आ जाएगा, फिर then USA आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the great Indian bustard is a state bird of, the great Indian bustard कहाँ की स्टेट बर्ड है? तो ये है answer C Rajasthan. Next question है प्रोजेक्ट रिहैब is to, तो प्रोजेक्ट रिहैब जो रिलेटेड है इसका आंसर है answer C to prevent elephant attack in human habitation. तो ह्यूमन हैबिटेशन के अंदर जो एलिफेंट अटैक है उसको प्रोजेक्ट, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, अ, जो प्रोजेक्ट रिहैब है उसको लॉन्च किया गया। तो बेसिकली प्रोजेक्ट रिहैब का नाम है reducing elephant human attack using bees. तो इसका बेसिकली क्या काम था कि इसको खादी विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन के वी आई सी उसने इनिशिएट किया था, उसका इनिशिएटिव था। बेसिकली क्या है कि जो जितनी भी मधुमक्खियां हैं उससे एक फेंस तरह की बनाई जाएगी, तो मतलब एक मधुमक्खियां का बाड़ बनाया जाएगा, मधुमक्खियां से फेंसिंग की जाएगी और उसको जितना भी ह्यूमन हैबिटे-, हैबिटेशन जो है उसके सारे सराउंड में उसको हैबिटेशन को जो फेंसेस को लगा दिया जाएगा। और उससे क्या होगा कि जब भी ह्यूमन हैबिटेशन के अंदर एलिफेंट एंटर करने की कोशिश करेगा उस फेंसेस के थ्रू उसको एलिफेंट को रोकने की कोशिश की जाएगी। तो ये एक पायलट प्रोजेक्ट स्टार लॉन्च हुआ है और ये लॉन्च हुआ है कुदागु कर्नाटका में। तो बेसिकली इसमें एक बी की फेंसेस लग जाएगी ह्यूमन हैबिटेशन के थ्रू और वहाँ से जो एलिफेंट ह्यूमन अटैक है उसको रो-, रोका जाएगा यूजिंग बी।
अब देखिए आप हर चीज़ को इंग-, इंग्लिश हिंदी में ट्रांसलेट नहीं किया जा सकता। प्रोजेक्ट रिहैब, तो प्रोजेक्ट का नाम ही इंग्लिश में है, reducing elephant human attack using bee. English में नाम इसलिए भी हो सकता है क्योंकि साउथ कंट्री में इनिशिएट हुआ है पायलट प्रोजेक्ट, तो बेसिकली, अ, मतलब इंग्लिश में इसलिए रखा गया टू मेक देम अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंडेबल। तो फिर ये भी आप देख सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया बारालाचा पास इज इन, तो बारालाचा पास जो है वो हिमाचल प्रदेश में है, तो answer C Himachal Pradesh. Next question है चूज द करेक्ट, तो यहाँ आपको दो स्टेटमेंट बता गिवन है, आपको बताना कौन सा सही है। 1, the Rajya Sabha has 10 nominated members from different walk of life. 2, the president nominate such individual as recommended by centre. तो इसका आंसर है आंसर बी 2 ओनली। तो सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, फर्स्ट गलत है क्योंकि राज्यसभा जो है उसके पास 12 नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं from different walks of life, 10 नहीं होते हैं। राज्यसभा जो है उसमें 12 नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं। और दूसरा बिल्कुल सही है कि प्रेसिडेंट नॉमिनेट करता है ऐसे इंडिविजुअल्स को एज रिकमेंडेड बाय सेंटर। तो बेसिकली क्या होता है कि राज्यसभा में 12 नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, they are from the different walk of life. Uh, basically उनकी जो फील्ड होती है वो होती है लिटरेचर, साइंस, आर्ट या सोशल सर्विस। तो आप कभी-कभी आपको ये क्वेश्चन भी दे सकते हैं कि आपको ये फील्ड्स दे दें और उसमें बता दें which is, which is not one of them, कि इसमें नॉमिनेटेड मेंबर किसमें से नहीं चूज़ किया जा सकते हैं। तो आपको याद रखना होगा लिटरेचर है, साइंस है, आर्ट है और सोशल सर्विस, ये चार हैं। और प्रेसिडेंट उनको नॉमिनेट करता है और रिकमेंडेशन हमारी सेंटर की होती है। बेसिकली जितने भी, अ, इलेक्टेड मेंबर हैं, नॉमिनेटेड मेंबर हैं, उन सबका सबको सेम राइट होता है, सेम प्रिविलेज होता है, लेकिन सिर्फ एक डिफरेंस होता है। वो डिफरेंस ये है कि जो नॉमिनेटेड मेंबर है वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन में जो है वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, क्योंकि बेसिकली दे आर नॉम, अ, प्रिंस-, जो प्रेसिडेंट है वो ही उनको नॉमिनेट करता है, तो प्रे-, जो नॉमिनेटेड मेंबर है they can not vote in the election of the president. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Mullaperiyar dam is located in, तो इसका आंसर है आंसर ए केरला। तो मुल्लापेरियार डैम जो है वो केरला में लोकेटेड है, लेकिन it is operated by Tamil Nadu, मतलब तमिलनाडु इसको ऑपरेट करता है और ये सिचुएटेड है केरला में। और डैम बेसिकली लोकेटेड है on the confluence of Mullar और पेरियार रिवर, जो केरला के इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में है। तो मुल्ला पेरियार डैम लोकेटेड है केरला में, इसको ऑपरेट तमिलनाडु करता है और it's a confluence of Mullar and Periyar, और ये केरला की इदुक्की डिस्ट्रिक्ट में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। According to World Air Quality Report 2020, which is the second most polluted city in the world? तो वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट के according second most polluted city कौन सी है वर्ल्ड में? तो इसका आंसर है आंसर ए गाजियाबाद। तो गाजियाबाद जो है वो सेकंड मोस्ट पॉल्यूटेड सिटी है वर्ल्ड में। अगर वर्ल्ड में देखा जाए तो ये सेकंड मोस्ट पॉल्यूटेड है, लेकिन अगर इंडिया में देखा जाए तो it is the most polluted city in India, Ghaziabad. तो सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी है होतन जो चाइना में है, फिर गाजियाबाद है, फिर बुलंदशहर, फिर बिशरख, भिवाड़ी, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, कानपुर, लखनऊ, दिल्ली। देखा इंडिया किसी को आने ही नहीं दे रहा है, तो मतलब होटन सिर्फ लेके आया है चाइना पे, उसके बाद सब पूरा इंडिया ने अपना जमा रखा है एकदम पॉल्यूटेड सिटी में कि आप हम किसी को आने नहीं देंगे, हम पॉल्यूटेड सिटी में तो वही फर्स्ट रहेंगे। फिर भी चाइना जीत ही गया है, फर्स्ट है, लेकिन उसके बाद जो लाइन लगाई है इंडिया ने एकदम भर के कि गाजियाबाद, बुलंदशहर, बिशरख, भिवाड़ी, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, कानपुर, लखनऊ, दिल्ली, वाह भाई वाह। और उत्तर प्रदेश तो भाई एकदम छा गया है। तो गाजियाबाद देखो, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश से, बुलंदशहर उत्तर प्रदेश से, नोएडा उत्तर प्रदेश से, ग्रेटर नोएडा और कानपुर और लखनऊ। एंड अगर हम कैपिटल्स का देख लेते हैं तो कैपिटल्स जो है दिल्ली जो है वो remain the most polluted capital in the world. तो चलो यहाँ तो आ गए हम फर्स्ट, है ना, दिल्ली, लेकिन गलत चीज़ में है, कोई बात नहीं। Delhi remain the most polluted capital in the world. फिर उसके बाद ढाका है और फिर उलबंतर है मंगोलिया का, फिर देन काबुल है अफगानिस्तान का। एंड अगर कंट्री के हिसाब से देखें तो कंट्री के हिसाब से बांग्लादेश है वो has been ranked as the most polluted country followed by Pakistan and India. तो बांग्लादेश और पाकिस्तान जो है वो मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री हैं और उसके बाद इंडिया है, इंडिया थर्ड है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, world highest railway bridge constructed in. तो वर्ल्ड हाईएस्ट रेलवे ब्रिज जो है वो कंस्ट्रक्ट हुआ है, answer D Jammu Kashmir. Indian Navy ship Jalashwa arrived at which country port with thousand metric ton of rice? तो जलाशव जो है वो बेसिकली किस कंट्री के पोर्ट पे अराइव्ड हुआ है with thousand metric tons of rice? तो इंडिया के थ्रू ये आईएनएस जलाशव पे thousand metric ton of rice भेजे गए थे और ये भेजे गए थे आंसर डी कोमोरोस। तो कोमोरोस में ये thousand ton metric ton of rice भेजा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, union government committed to completely phase out single use plastic by. तो जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसको कम्प्लीटली फेज आउट करने का जो कमिटमेंट है वो कब का है? तो by answer B 2022। Next question है, which article states that the government can withdraw money from the consolidated fund only after receiving approval from parliament. तो कौन सा आर्टिकल ये कहता है कि गवर्नमेंट जो है वो मनी विड्रॉ कर सकती है from the consolidated fund, uh, by the after receiving the approval from the parliament. तो इसका आंसर है आंसर सी, आर्टिकल 114। तो आर्टिकल 114 के अकॉर्डिंग क्या है कि गवर्नमेंट जो है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से मनी जो है वो विड्रॉ कर सकती है, लेकिन उसके लिए जो पार्लियामेंट का अप्रूवल है उसकी ज़रूरत होगी। तो मतलब बिना अगर पार्लियामेंट अप्रूवल नहीं देगा तो consolidate consolidated fund of India से गवर्नमेंट जो है वो मनी विड्रॉ नहीं कर सकती है। ये रिटर्न है हमारा आर्टिकल 114 में संविधान के। तो हमारा कोई जो हमारी सीरीज़ है प्रीलिम प्रैक्टिस सीरीज़ वो यहीं फिनिश होती है। आप Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हैं ACE UPPSC, इस पर फ्री डेली क्विज मिलेगा आपको रोज़, और यहाँ आप आंसर राइटिंग भी कर सकते हैं, और यहाँ एडिटोरियल भी मैं रोज़ शेयर करती हूँ, आप उनको भी देख सकते हैं। तो बेसिकली आप इस इनिशिएटिव का फ़ायदा उठा सकते हैं। Thank you and all the best.